जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे जो द हंड्रेड का मैच नंबर बत्तीस खेला जाएगा Birmingham Phoenix versus London Spirit, यानी कि bph vs lns की टीम के बीच में। इसको डिटेल में कवर करेंगे, पूरे स्टैट्स आपको बताऊंगा विद मैचअप्स। ये देखेंगे आज के मैच में कौन से प्लेयर्स को आपको टीम में पिक करना है, किसको अपनी टीम से बाहर करना है, किसको कैप्टनसी करनी है, किसको वाइस कैप्टनसी करनी है। मैचअप्स भी बताऊंगा कि भाई कौन सा बल्लेबाज किस बॉलर के सामने आउट होकर जा सकता है। डिटेल में आपको सारी चीजें मिलेगी, तो ये वीडियो आप लोग कंप्लीट देखना। किसी भी प्लेयर के जो स्टैट्स है वो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना। जब आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देखोगे ना तो आपको खुद पता लग जाएगा कि भाई आपको इस वीडियो के अंदर किस प्रकार के जो है स्टैट्स मिलने वाले हैं। ठीक है, अगर आपने वीडियो कंप्लीट देखो और उसके बाद में टीम सिलेक्शन करोगे, श्योरली आप लोग विन करके जा सकते हो, क्योंकि किसी भी प्लेयर के बारे में आपको एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा अगर आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देखते हो। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। एक बार फिर से बता दूं भाई, मैच नंबर बत्तीस खेला जाएगा द हंड्रेड का। वेन्यू की बात करें, एजबेस्टन बर्मिंघम के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा। रात के ग्यारह बजे मैच स्टार्ट हो जाएगा, तो टाइम से पहले वीडियो जरूर से कंप्लीट वॉच कर लेना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े भाई, ये हमारा Telegram Channel है, इसके साथ में ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में एक पिंड कमेंट आपको मिलेगा, वहां पे लिंक है टेलीग्राम का, सिंपली क्लिक करना और टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर लेना। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगे या फिर इस मैच के जो भी फाइनल टीम रहेगी आफ्टर टॉस, जिस टीम के साथ में हम लोग ज्वाइन करेंगे वो आपको सिर्फ टेलीग्राम पे अपडेट की जाएगी टॉस होने के बाद। तो कमेंट सेक्शन में जाओगे, लिंक आपको मिल जाएगा, सिंपली वहां से टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर सकते हो। आगे बढ़ते भाई मैच की बात करते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीजें स्टार्ट होगी, ध्यान से सुनना। एजबेस्टन बर्मिंघम के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। अब इस वेन्यू की बात करें, टोटल दस मुकाबले खेले जा चुके थे हंड्रेड मैच के। ठीक है, पांच फर्स्ट बैटिंग ने विन करे, पांच विन करे सेकंड बैटिंग ने, ज्यादा कोई डिफरेंस है नहीं। इक्वल मैचेस दोनों टीम्स ने यहाँ पे विन कर रखी है, चाहे फर्स्ट बैटिंग की बात हो या फिर सेकंड बैटिंग की। एवरेज जो स्कोर एक सौ चालीस के आसपास है। अब देखो एवरेज अगर स्कोर यहाँ पे एक सौ चालीस के आसपास है ना, तो कहीं ना कहीं आप लोग ये मान के चल सकते हो कि यहाँ पे शायद आपको थोड़ा सा बैटिंग फेवर चीजें देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर मैं दोनों टीम्स के परफॉर्मेंस की बात करूँ ना, lns की टीम देखो सात मैच में से अपने केवल दो ही मैच विन कर पाई है, जबकि अगर मैं bph की टीम की बात करूंगा तो ये सात मैच में से सिर्फ एक ही मैच विन कर पाई है। मतलब दोनों टीम्स का इस सीजन का जो परफॉर्मेंस रहा है वो उतना ज्यादा बढ़िया नहीं है। लेकिन एवरेज स्कोर को देखते हुए ये समझ सकते हैं कि भाई कहीं ना कहीं यहाँ पे जो कंडीशंस रहेंगी वो शायद बल्लेबाजों को थोड़ा हेल्प कर सकती है। स्कोरिंग पैटर्न से भी वो चीज आप लोग समझ पाओगे। एक सौ चालीस प्लस का जो स्कोर है इस वेन्यू पे नौ मैचेस में बन चुका। टोटल मैच दस हुए, नौ मैच में एक सौ चालीस प्लस का स्कोर बना है, तो इससे ये चीज तो अपने सामने क्लियर है कि भाई विकेट काफी बढ़िया रहेगा। अब डिपेंड यार देखो बैट्समैन के ऊपर करता है कि वो किस प्रकार की बैटिंग करते हैं। ठीक है, कोलैप्स करके जाएंगे या फिर रन मारेंगे, वो उनके ऊपर डिपेंड है। बाकी विकेट अपने समझ में आ चुका है कि भाई यहाँ पे कंडीशंस बल्लेबाजों को फेवर तो जरूर से कर सकती है। आगे बढ़ते भाई रिसेंट मैचेस की बात करते हैं। पिछले तीन मुकाबलों में इस वेन्यू पे कितना स्कोर बना, एक ये चीज जो है आप लोग देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पे बात करें मैच नंबर उन्नीस द हंड्रेड दो हज़ार तेईस का है। ठीक है, बीपी की टीम यानी कि bph की टीम ने एक सौ साठ रन करे, ओवीआई केवल एक सौ उन्नीस कर पाई। सिर्फ आपको स्कोर के ऊपर फोकस करना है कितना स्कोर यहाँ पे बना पिछले मैचेस में, और उस हिसाब से फिर आप लोग अपना आज के मैच का भी टीम सिलेक्शन कर पाओगे। यहाँ पे देखोगे ये वुमेन्स का मैच है जहाँ पे एक सौ 42 बने फर्स्ट बैटिंग में और सेकंड बैटिंग में 132 रन बने। थर्ड मैच की बात करें, फर्स्ट बैटिंग में 112 बने, सेकंड बैटिंग में 116 रन बने। अब देखो यहाँ पे दोनों टीम्स इस प्रकार की टीम्स है जिनका इस सीजन का परफॉर्मेंस जो है ना वो उतना बढ़िया तो है नहीं, तो मैं कम से कम जो भी टीम पहले बैटिंग करने आएगी ना 130 के स्कोर की उम्मीद करूंगा। 140 150 की फीलिंग लेके नहीं चलोगे, 130 रन के हिसाब से टीम बनाओ, क्योंकि जिस प्रकार का फॉर्म अब तक दोनों टीम्स ने दिखाया ना उस हिसाब से लगता नहीं कि भाई उनकी बैटिंग कुछ खास परफॉर्मेंस कर पाएगी। हालांकि बल्लेबाज दोनों टीम्स में काफी बढ़िया, फिर भी यार हम लोग बड़ा रिस्क नहीं ले सकते, तो बॉलर्स के साथ में भी आप लोग अपनी टीम में थोड़ा सा ठीक ठाक जाके टीम सिलेक्शन कर सकते हो। आगे बढ़ते भाई हेड टू हेड मैचेस देख लो, दो मुकाबले हुए दोनों टीम्स के बीच में, दोनों विन करे। bph की टीम ने lns एक सिंगल मुकाबला भी यहाँ पे विन नहीं कर पाई है। दो ही मैच हुए, ज्यादा मैचेस दोनों टीम्स के बीच में नहीं हुए। यहाँ पे एक बार बात करते हैं दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन, तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे बर्मिंघम फ्योनेक्स यानी कि bph की टीम के साथ में। Will Smith opening करेंगे बेन डकेट के साथ में। इस सीजन की फॉर्म आप लोग देख पाओगे, साढ़े तेरह का एवरेज है will Smith का, जो कि उतना कुछ खास है नहीं। बेन डकेट का साढ़े चौबीस का एवरेज है, छह मैच में एक सौ तेईस रन है। जेमी स्मिथ रहेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन के प्लेयर, जिन्होंने रिसेंटली काफी अच्छी फॉर्म दिखाई है, साढ़े तेईस का एवरेज है, छह मैच में एक सौ उनतालीस रन है। लियाम लिविंगस्टन रहेंगे, मोइन अली रहेंगे, उतनी बढ़िया फॉर्म है नहीं। अब एक चीज मैं आपको यहाँ पे और क्लियर कर दूं, जिस भी प्लेयर के सामने देखोगे मैंने ये ब्रैकेट में कुछ नंबर्स लिख रखे हैं, ठीक है भाई, ये डिनोट करता है कि अब तक उस प्लेयर ने कितने ओवर गेंदबाजी करवाई इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर, ठीक है। देखो नॉर्मली क्या होता है कि एक ओवर के अंदर छह गेंदें होती है, जब या तो टी ट्वेंटी मैच खेला जाए या फिर पचास ओवर का मैच खेला जाए या फिर टेस्ट मैच खेला जाए, एक ओवर में नॉर्मली छह गेंदें होती है। लेकिन द हंड्रेड के मैचेस में क्या होता है कि भैया देखो ओवर का गेम नहीं होता, बॉल्स का मैच होता है, यानी कि हंड्रेड बॉल्स का वो मैच होता है। तो आप लोग एक चीज समझ के चल सकते हो कि एक ओवर में पांच गेंदें आप लोग मान के चलो द हंड्रेड के मैचेस में, ठीक है। तो उस हिसाब से आप लोग यहाँ पे तो जो है अपना आइडिया लगा के चल पाओगे कि किसने अब तक कितनी गेंदबाजी करवाई है। जैसा कि मैं बात करूं लियाम लिविंगस्टन की, चार ओवर गेंदबाजी करवाई है, मतलब चार इंटू पांच करोगे यानी कि बीस गेंदें अब तक इन्होंने कंप्लीट करवाई है सिर्फ, यानी कि पिछले पांच मैच में। उतने कुछ खास गेंदबाजी करी नहीं है, मतलब रेगुलर गेंदबाज के रूप में नहीं खेलेंगे, सिर्फ आप लोग एज ए बल्लेबाज इनको उठा सकते हो। मोइन अली रहेंगे, क्रिस बेंजामिन है, बेनी ओवल है, क्रिस वोक्स रहेंगे, एडम मिलने रहेंगे, केन रिचर्डसन और यहाँ पे तनवीर संघा रहेंगे। अब सभी के स्टैट्स आप लोग यहाँ से देख पाओगे। अब देखो यार मैं एक एक प्लेयर के स्टैट्स आपको रीड करके तो नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, क्योंकि मुझे आगे ना मैचअप्स के ऊपर थोड़ा ज्यादा फोकस करना है। तो आप लोग ये वाले स्टैट्स जो है खुद से देख लेना एक बार, इस सीजन किस प्लेयर की फॉर्म जो है वो किस प्रकार की रही है। आगे चलते यहाँ से एक बार लंदन स्पिरिट की टीम देखते हैं। जैक क्राउले के साथ में एडम रोसिंगटन ओपनिंग करेंगे, हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, ये ध्यान रखना, चल भी जाए ना भी चले कुछ नहीं कह सकते। डैनियल लॉरेंस रहेंगे, मैथ्यू वेड के साथ में आप लोग इस मैच में यूनिक जा सकते हो। Daryl Mitchell batting plus bowling दोनों में आपके लिए अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हो। उसके बाद में Ravi Bopara, Matthew Critchley, Liam Dawson, Jordan Thompson, Nathan Ellis और यहाँ पे डैनियल वोरेल। इनके जो मेन गेंदबाज एक बार वो आपको बता दूं, डैनियल वोरेल रहेंगे, नेथन एलिस रहेंगे, यहाँ से लियाम डाउसन रहेंगे, रवि बोपारा रहेंगे और जॉर्डन थॉम्पसन रहेंगे। ये पांच इनके मेन गेंदबाज मान के चलो, जहां पे भैया मैथ्यू क्रिचले और डेरेल मिचेल ये बीच में गेंदबाजी करने जरूर से आ सकते हैं अगर जरूरत पड़ेगी तो, ठीक है। बाकी पूरे स्टैट्स आप लोग सभी प्लेयर के देख पाओगे, अपने हिसाब से एक बार रीड कर लेना। आगे बढ़ते भाई यहां से बात करते हैं अब कुछ इंपॉर्टेंट स्टैट्स के बारे में। अब ये जो चीजें स्टार्ट हो रही है ना ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये चीजें समझ ली ना तो आप लोग एक चीज समझ लो कि आपका जो टीम सिलेक्शन है ना वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया बनने वाला है, बस रिस्क आपको उठाना पड़ेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो सबसे पहले will Smith की बात करेंगे, किस टाइप के बॉलर के सामने किस प्रकार के आंकड़े इनके देखने को मिल सकते हैं। आपको जो मेन फोकस करना है वो सबसे पहले एवरेज के ऊपर फोकस करके चलोगे, ठीक है।
तो इधर से देखोगे will Smith की तो साढ़े उन्नीस का एवरेज आपको मिलेगा लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने। मतलब पहली कमजोरी इनकी हमें पता लग गई कि कोई भी लेफ्ट आर्म मीडियम या फिर आप लोग लेफ्ट आर्म फास्ट भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो उन्नीस का एवरेज है, मतलब कहीं ना कहीं प्रॉब्लम इनको जरूर होगी। साढ़े पच्चीस का एवरेज है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने, यहाँ पे भी थोड़ा सा मुझे कमजोरी दिखेगी। और यहाँ पे देखोगे केवल तेईस का एवरेज है राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने, ठीक है। बाकी पूरे स्टैट्स आप लोग यहाँ से देख पाओगे, जैसा कि लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने दो सौ चौसठ बॉल में तीन सौ छियालीस रन से अट्ठारह बार आउट हो चुके हैं। तो ये चीज आप लोग खुद से भी रीड करोगे तो आपको समझ आ जाएगी। मेन इनकी कमजोरी जो हमें समझ आई है वो आई है तीन टाइप के बॉलर के सामने। सबसे पहले लेफ्ट आर्म फास्ट या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम, कोई भी गेंदबाज हो सकता है। उसके बाद में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, और जो मेन रहेगा वो रहेगा यहाँ से भैया राइट आर्म ऑफ ब्रेक। मतलब ये तीन टाइप के बॉलर के सामने will Smith की मेनली आपको कमजोरी दिखेगी। अब will Smith opening करने वाले बल्लेबाज है, सामने वाली टीम से कौन आपको देखो राइट आर्म फास्ट मिलेगा, कौन आपको लेफ्ट आर्म मीडियम मिलेगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है और अपनी नोटबुक में नोट करते हुए चलोगे तो आपके लिए चीजें ज्यादा बेनिफिशियल बन सकती है, ठीक है। आगे बढ़ते भाई बेन डकेट की बात करते हैं। इनका जो आपको एवरेज दिखेगा सबसे कम तो नॉर्मली दिखेगा लेफ्ट आर्म चाइनामैन के सामने, लेकिन सामने वाली टीम में कोई लेफ्ट आर्म चाइनामैन गेंदबाज है नहीं, तो आप लोग इसको हटा के चलो। उसके बाद में नीचे आओगे, यहां से देखो साढ़े तेईस का एवरेज है लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने, पहली कमजोरी दिखेगी। साढ़े सत्ताईस तो चलो मैं फिर भी ठीक ठाक कहूंगा, उतना खराब नहीं कह सकते, बाकी ठीक ठाक है, उतना कुछ है नहीं। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को भी अगर आप लोग ऐड करना चाहो कर सकते हो। यहाँ पे दो मेन कमजोरियां दिख रही है, लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने या फिर भैया यहाँ पे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। बेन डकेट के केस में ये चीज ध्यान में रखोगे अपनी नोटबुक में भाई, ये चीजें आप लोगों को मेंशन करनी है जब आप लोग टीम सिलेक्शन करोगे ना, इवन आप लोग जब भी जीएल की टीम भी बनाओगे ना तो भी आपकी काफी हेल्प होगी इन सेट से। बहुत मेहनत लगी है इसलिए मैं आपके लिए ये सारी चीजें कवर कर रहा हूँ। आगे चलते भाई यहाँ से बात करते हैं जेमी स्मिथ की। मैचअप्स भी दिखाऊंगा, कोई टेंशन नहीं है, बस आप लोग वीडियो कंप्लीट देखो। लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने सत्रह का एवरेज है, तेरह का एवरेज है लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने। इनकी भी कमजोरी हमें पता लगी कि लेफ्ट आर्म फास्ट या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम के गेंदबाज जो रहेगा उनके सामने थोड़ा सा ये स्ट्रगल करेंगे या फिर इनके जो विकेट जाने के चांसेस है वो थोड़े ज्यादा बन सकते हैं। देखो मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई विकेट जा ही सकता है, हो सकता है चला जाए ना भी जाए, लेकिन हमें जो इनकी कमजोरी तो एटलीस्ट पता लग पा रही है। उसके बाद में केवल सात का एवरेज दिखेगा राइट आर्म फास्ट के सामने। राइट आर्म फास्ट मतलब भैया कम से कम एक सौ चालीस प्लस की पेस होनी चाहिए गेंदबाज के पास में, ठीक है। वो एक सौ तीस एक सौ बत्तीस के पेस में अगर कोई गेंदबाजी करेगा ना उससे बात नहीं बनेगी। कम से कम एक सौ चालीस प्लस की पेस के साथ में अगर कोई राइट आर्म मीडियम या फिर राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी कर सकता है कोई बॉलर, उसके सामने यहाँ पे जेमी स्मिथ की जो है हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रही है। बाकी ठीक ठाक है। छब्बीस का एवरेज है राइट आर्म मीडियम, जो कि नॉर्मल है कि भैया आपको हर बल्लेबाज के केस में दिखेगा, छोड़ के चलो कोई दिक्कत नहीं है। मेन तीन कमजोरियां दिखी, लेफ्ट आर्म फास्ट या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम, उसके बाद में भैया राइट आर्म फास्ट के सामने, ठीक है। बाकी लेग ब्रेक के सामने अट्ठाईस का एवरेज है, जो कि टी ट्वेंटी के अंदर मेरे हिसाब से ठीक है, उतना खराब मैं नहीं कह सकता। तो ये तीन गेंदबाजों के सामने इनका स्ट्रगल आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद में आगे चलेंगे, यहां से बात करेंगे भाई अगले बल्लेबाज जो कि रहेंगे लियाम लिविंगस्टन। नॉर्मली काफी बढ़िया प्लेयर है, तगड़ी हिटिंग कर सकते हैं, आप सबको पता ही होगा। लेफ्ट आर्म चाइना मैन के सामने थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, लेकिन सामने वाली टीम में कोई है नहीं तो रिमूव करके चलो फिलहाल। उसके बाद में नीचे आओगे साढ़े छब्बीस का एवरेज आपको दिखाई देगा राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने, चौबीस का एवरेज मिलेगा राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने, राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने साढ़े छब्बीस का एवरेज है। दो सौ तिरपन गेंद में तीन सौ तेरह रन से तेरह बार आउट हो चुके, पांच सौ इकतीस गेंद में सात सौ तेईस रन से सत्ताईस बार आउट हो चुके। मेन दो कमजोरियां मुझे दिख रही है, या तो राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज या फिर भैया राइट आर्म ओवर गेंदबाज। नॉर्मली क्या होता है कि देखो लियाम लिविंगस्टन एक ऐसा प्लेयर है जो किसी के भी सामने रन मार सकता है, क्योंकि काफ़ी तगड़ा बल्लेबाज है, काफ़ी तगड़ी हिटिंग कर सकता है। और नॉर्मली क्या होता है कि कोई भी राइट हैंडेड जो बल्लेबाज होता है ना, वो देखो राइट आर्म ओवर ब्रेक गेंदबाज के सामने नॉर्मली अच्छा खेल के जा सकते हैं, क्योंकि गेंद पड़ने के बाद अगर टर्न भी होगी ना तो वो अंदर ही आएगी, ठीक है। तो बल्लेबाज जब बड़ी हिट कर रहे जाएगा ना तो शायद वो बल्ले पे आ भी जाए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। बाकी इनकी जो कमजोरी है वो तो हमें दिख रही है कहीं ना कहीं, साढ़े चौबीस का ही एवरेज है राइट आर्म ओवर गेंदबाज के सामने। उसके बाद में आगे चलते भाई मोइन अली की बात करते हैं। उतने कुछ खास स्टैट्स इस सीजन में तो नहीं है, बाकी देखते भाई किस प्रकार के हो सकते हैं। साढ़े उन्नीस का एवरेज है लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने। इनसे देखो मैं बल्लेबाजी में कभी भी ना ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस करके नहीं चलता, मतलब ये प्लेयर ना एक तरह एक तरीके से आप लोग ये कह सकते हो कि भाई तुक्का बेस प्लेयर है, चले तो चले, ना चले तो ना चले, सीधा सीधा मतलब गेंद किधर किधर भी हो भाई इसको सिर्फ हिटिंग करनी होती है, ठीक है। और उस केस में रन नहीं आते, उस केस में विकेट ही जाता है। तो इनसे मैं बल्ले के साथ में बड़ी पारी की उम्मीद नहीं करूंगा। बाकी ये खेलते तो एक अलग चीज़ है, लेकिन मुझे एक्सपेक्टेशंस जो रहेंगे ना वो बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। इक्कीस का एवरेज है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने, उन्नीस का एवरेज है राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने, जो कि तीन इनकी सबसे बड़ी कमजोरी आपको दिखेगी। लेफ्ट आर्म चाइना मैन कोई है नहीं तो आप लोग इसको रिमूव कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मेन तीन कमजोरियां देख लो भैया, लेफ्ट आर्म मीडियम या फिर लेफ्ट आर्म फास्ट बेस में आप लोग ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स रहेगा और यहाँ से रहेगा भैया राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज, ठीक है। तीन टाइप के बॉलर के सामने मोइन अली की कमजोरी आपको साफ साफ दिखाई दे जाइए। ये बात हुई बीपीएच के प्लेयर्स की। आगे बढ़ते अब बात करेंगे यहाँ से भैया LNS team यानी कि लंदन स्पिरिट की जो टीम है उनके बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले जैक क्राउले के साथ में स्टार्ट करेंगे। इनकी जो मेन कमजोरी है लेफ्ट आर्म चाइना मैन हटा दो, कोई दिक्कत है नहीं। उसके बाद में नीचे आओगे, ठीक ठाक स्टैट्स है, बीस का एवरेज जो कि थोड़ा कम मुझे दिख रहा है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। राइट आर्म फास्ट के सामने देखो भाई साहब तिरानवे गेंद में एक सौ चौंतीस रन से एक ही बार आउट हुए, एक सौ चौंतीस का एवरेज है, मतलब पेस को बहुत बढ़िया खेल के जा सकते हैं, ये चीज़ अपने सामने क्लियर है, ठीक है। बाकी ठीक ठाक आंकड़े साढ़े तेईस का जो मुझे थोड़ा कम लगा यहाँ पे राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने, या फिर आप लोग यहाँ से कह सकते हो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने, और लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने भी उतने कुछ खास है नहीं, क्योंकि बयालीस गेंद में केवल पचासी रन है। टी ट्वेंटी के हिसाब से तो भाई कुछ भी नहीं है, क्योंकि बयालीस गेंद में कम से कम ये मान के चलो पिचहत्तर से अस्सी रन तो बनने चाहिए, लेकिन इनके केवल पचासी रन है। उतना स्ट्राइक रेट के साथ में ये लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने नहीं खेलते तो विकेट जाने के चांसेस कहीं ना कहीं बन के जरूर जा सकते हैं। आगे बढ़ते भाई एडम रोसिंगटन की बात करेंगे। इधर से देखोगे लेफ्ट आर्म चाइना मैन तो चलो हटा दो, इधर से 20 का एवरेज है लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने, 22 का एवरेज है मीडियम के सामने, साढ़े नौ का एवरेज है राइट आर्म फास्ट के सामने, 140 प्लस की पेस, ध्यान रखना, ठीक है। सामने वाली टीम में कौन राइट आर्म फास्ट है ये चीज़ आप लोग अपने खुद से भी देख सकते हो, कोई इशू नहीं है, क्योंकि उस चीज़ में कोई ज़्यादा टाइम आपका नहीं लगेगा। साढ़े सत्रह का एवरेज है राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने, बट हो गया क्या कि देखो ये ओपनिंग करने वाले बल्लेबाज है, ठीक है। अब ओपनिंग करने वाले बल्लेबाज है तो सामने वाली टीम यार स्टार्टिंग के अंदर किसी शायद यहाँ पे स्पिनर का यूज तो करेगी नहीं, ठीक है, क्योंकि विकेट से टर्न तो होगा नहीं। बाकी बल्लेबाज अगर विकेट दे दे तो वो एक अलग चीज है, विकेट की साइड से ज्यादा टर्न आपको शायद ना देखने को मिले। और एडम रोसिंगटन जो है वो हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, ठीक है। ये या तो किसी के सामने रन मार देगा या फिर किसी भी गेंदबाज को विकेट थ्रो करके जा सकता है। बाकी इनकी जो कमजोरी है वो आप लोग यहाँ से देख पाओगे, बाईस का एवरेज है, बीस का एवरेज है, यहाँ से साढ़े नौ का एवरेज है राइट आर्म फास्ट के सामने, ये चीज ध्यान में रखोगे, ठीक है। उसके बाद में आगे चलते भाई यहाँ से बात करते हैं अब डैनियल लॉरेंस की, जो कि टीम के कैप्टनसी भी आपको करते हुए दिख जाएंगे। इनकी जो मेन कमजोरी है लेफ्ट आर्म फास्ट और लेफ्ट आर्म फास्ट या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम, जो भी गेंदबाज है दोनों टीम्स के प्लेयर की हमें कमजोरियां दिख रही है भाई उनके सामने, या फिर राइट आर्म फास्ट यानी कि जिनके पास में पेस 140 प्लस होगी वो बल्लेबाज वो ज़्यादा परेशान यहाँ पे कर पाएंगे, ठीक है। और इनकी जो मेन कमजोरी है साढ़े ग्यारह की एवरेज है लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने। बाकी देखोगे तो साढ़े पच्चीस का मुझे थोड़ा कम लगा यहाँ पे राइट आर्म फास्ट के सामने, और राइट आर्म मीडियम तो चलो हटा दो, ये तो हर बल्लेबाज के केस में मिलेगा। तो दो मेन कमजोरी है लेफ्ट आर्म फास्ट प्लस यहाँ पे भैया राइट आर्म फास्ट, ठीक है। या फिर ऐड करोगे भैया राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने भी थोड़ी कमजोरी है क्योंकि बीस का ही एवरेज है, ठीक है। तो ये तीन टाइप के बॉलर के सामने डैनियल लॉरेंस की कमजोरी आपको थोड़ा सा जरूर देखने को मिल जाएगी। आगे बढ़ते भाई जो फाइनल बल्लेबाज रहेगा मैथ्यू वेड, नॉर्मली देखो बहुत तगड़ा प्लेयर है, ठीक है। एक तरफ अपनी टीम को मैच विन करवाने की काबिलियत है बंदे में, लेकिन इस सीजन की जो फॉर्म है ना वो उतनी ज़्यादा बढ़िया है नहीं। कमजोरी देखते एक बार इनकी 20 का एवरेज आपको मिलेगा राइट आर्म फास्ट के सामने, लेकिन फॉरेन प्लेयर है, मेरे हिसाब से उतना प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए मैथ्यू वेड को फास्ट के सामने, क्योंकि काफ़ी अच्छा खेलते हैं। बट कहीं ना कहीं दिख तो रहा है भाई 20 का एवरेज है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा परेशानी इनको जरूर होगी। 24 का एवरेज है लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने, बाकी ठीक है 28 का एवरेज मेरे हिसाब से ठीक है, उतना कुछ खराब मैं नहीं कहूँगा। तो ये दो टाइप के गेंदबाज यहाँ पे हो सकते हैं मैथ्यू वेड को थोड़ा सा परेशान करें। तो सभी के देख लिया आपने, और मेरे हिसाब से अगर आपने ये चीज़ें नोटबुक में नोट करी होंगी ना तो आप लोग ज़्यादा इजीली टीम बना पाओगे, ठीक है। ये तो बात हुई भाई किस टाइप के बॉलर के सामने कौन से बल्लेबाज को परेशानी हो सकती है। अब मैं आपको दिखाऊंगा मैचअप्स कि कौन सा बल्लेबाज अब किस गेंदबाज को कितनी बारी आउट हो चुका है, तो उसके ऊपर चलते हैं। यहाँ से देख पाओगे सबसे पहले विल स्मिथ की बात करेंगे, डैरेल मिचेल के सामने आउट नहीं हुए, दो बार आउट हुए नेथन एलिस के सामने तेईस गेंद में छब्बीस रन है, एक बार आउट हुए लियाम डाउसन के सामने ग्यारह गेंद में चौबीस रन है। उसके बाद में बेन डकेट रहेंगे, ये भी ओपनिंग बल्लेबाज है, बाईस गेंद में अठारह रन है, एक बार आउट हो चुके जॉर्डन थॉम्पसन के सामने, बाकी किसी को ज्यादा फेस इन्होंने नहीं किया। सभी की आप लोग ये चीज अगर नोटबुक में नोट करोगे और फिर उसके बाद अपना टीम सिलेक्शन करोगे तो आपकी ज्यादा हेल्प हो जाएगी। उसके बाद में बात करते हैं जेमी स्मिथ की, दस गेंद में बारह रन है रवि बोपारा के सामने एक बार आउट हुए, नेथन एलिस के सामने आउट हुए नहीं है, लियाम डाउसन के सामने पांच गेंद में एक बार आउट हो चुके हैं, ठीक है। यानी कि एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज जो रहेगा वो इनको थोड़ा परेशान यहाँ पे जरूर करेगा। अब देखो जेमी स्मिथ जो है वो वन डाउन बैटिंग करने वाला प्लेयर है, वहां पे क्या हो गया लियाम डाउसन का टीम यूज जरूर करेगी। पांच गेंद में पांच ही रन से एक बार आउट हो चुके हैं, ठीक है। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने इनकी कमजोरी आपको साफ साफ दिख गई होगी। उसके बाद में लियाम लिविंगस्टन की बात करते हैं, इनको देखो यहाँ पे जॉर्डन थॉम्पसन ने दो बार आउट कर रखा है, बाईस गेंद में अट्ठाईस रन देखे। बाकी गेंदबाजों के सामने ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, उतना कुछ खराब है नहीं। आगे बढ़ते भाई मोइन अली की बात करते हैं, इधर से देखोगे एक बार आउट, इनको आउट किया यहाँ पे रवि बोपारा ने, पंद्रह गेंद में तेईस रन से, जॉर्डन थॉम्पसन ने एक बार आउट कर रखा है, सात गेंद में दस रन से और एक बार इनको जो है आउट कर रखा है। उसके बाद में आगे चलते हैं, यहाँ से बात करते हैं LNS के बल्लेबाजों की, विल स्मिथ रहेंगे, इनको देखो यहाँ पे केन रिचर्डसन ने एक बार आउट किया, सात गेंद में छह ही रन है, ठीक है। पेस के सामने प्रॉब्लम है जो कि मैं आपको पीछे बता चुका हूँ। उसके बाद में नीचे आओगे, यहाँ से देखोगे तीन गेंद में एक ही रन है और एक बार आउट हो चुके यहाँ पे क्रिस वोक्स के सामने। दोनों आपको राइट आर्म फास्ट गेंदबाज देखने को मिल जाएंगे। पीछे क्या बताया था अब आप लोग चीज वो रिलेट कर पाओगे कि राइट आर्म फास्ट के सामने क्यों यहाँ पे विल स्मिथ की आपको कमजोरी देखने को मिल पाएगी। बेन डकेट की बात करते हैं, सात गेंद में चार रन से बेनी ओवल के सामने एक बार आउट हो चुके हैं। उसके बाद में आगे बढ़ते भाई, यहाँ से बात करते हैं डैनियल लॉरेंस की, जो कि कैप्टनसी करेंगे टीम की। 24 गेंद में 22 रन से बेनी होवल के सामने दो बार आउट हुए। मोइन अली के सामने पांच गेंद में 10 रन से एक बार आउट हो चुके हैं। मैथ्यू वेड की बात करते हैं, तेईस गेंद में उनतालीस रन से दो बार आउट हुए केन रिचर्डसन के सामने। मैथ्यू वेड के राइट आर्म फास्ट के सामने कमजोरी आपको बताई थी पीछे, अगर आपको ध्यान में हो, ठीक है। लेकिन फॉरन प्लेयर है, मेरे हिसाब से उतना नहीं होनी चाहिए। बाकी यार देखो स्टैट्स तो स्टैट्स रहेंगे। तो तेईस गेंद में उनतालीस रन दो बार आउट हुए, मोइन अली के सामने पांच गेंद में तीन रन से एक बार आउट हो चुके हैं। तो ये पूरे मैचअप्स आपको देखने को मिल जाएंगे सभी प्लेयर के, ठीक है। पूरे स्टैट्स आपको दिए भाई, किसी भी प्रकार की कोई भी कमी आप लोगों के लिए नहीं रखी। तो अब वीडियो को फटाफट से एक लाइक मार दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लो। स्टैट्स किस प्रकार के लगे कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर से बता देना। अभी इस मैच के एक बार मैं आपको डेमो टीम दिखा देता हूं जो कि मैंने फिलहाल क्रिएट कर रखी है। तो चलिए फिर डेमो टीम पे चलते हैं। अभी आप लोग देख पाओगे आपके स्क्रीन पे जो मेरी डेमो टीम है वो आ चुकी है। यहाँ से जेमी स्मिथ मेरे पास में रहेंगे, जो कि मैं थोड़ा सा यूनिक गया हूँ। आप लोग यहाँ पे चेंज करके मैथ्यू वेड के साथ में जा सकते हो। एडम रोसिंगटन आपके पास में ऑप्शन है, तो चेंज करके अगर उनमें से कोई प्लेयर आपको चाहिए ना तो भाई साहब आप लोग उनमें से किसी एक प्लेयर को उठा सकते हो। बेन डकेट रहेंगे, डैनियल लॉरेंस है, Ravi Bopara, Daryl Mitchell, Liam Dawson, Moeen Ali, Benny Howell रहेंगे, एडम मिलने, नेथन एलिस और यहाँ पे केन रिचर्डसन। चेंजेस क्या करोगे, आपके पास में देखो लियाम लिविंगस्टन की बहुत बढ़िया ऑप्शन है, उनको डायरेक्ट अपनी टीम में उठा सकते हो, या तो डैनियल लॉरेंस को टीम से बाहर करो या फिर भाई कोई एक और यहाँ पे आप लोग या तो ऑलराउंडर सेक्शन का कोई प्लेयर बाहर करके आप लोग सीधा सीधा यहाँ पे लियाम लिविंगस्टन को अपनी टीम में उठा सकते हो। ये चॉइस आपकी रहेगी। बेन डकेट फिलहाल मेरी टीम में कैप्टनसी पे है, रवि बोपारा मेरी टीम में वाइस कैप्टनसी पे है। अब देखो ये कैप्टन वाइस कैप्टन जो है ना मेरे टोटली रिस्की है, ठीक है। अगर आपको सेफ खेलना आपके पास में डेरिल मिचेल के ऑप्शन है, नेथन एलिस को ट्राई कर सकते हो, बेनी होवल को ट्राई कर सकते हो, मोइन अली को ट्राई कर सकते हो। ये आपके लिए सेफ ऑप्शन रहेगी। मेरा टोटली डिफरेंशियल या फिर टोटली रिस्की कह सकते हो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, ठीक है। अगर मैं इस टीम में चेंजेस करूंगा मान लीजिए टॉस के बाद, तो उसकी अपडेट आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। ये Telegram Channel है, इसके साथ में ज्वाइन कर लेना। इसका लिंक आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में एक पिंड कमेंट है, वहां पे मिलेगा। सिंपली उस लिंक से आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लेना। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, भाई पसंद आया हो। अगर वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।